I'm very greedy about the work that I do. जो फिल्में मैं करती हूँ, मैं बहुत ज्यादा काम कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये फिल्म भी अच्छी है, ये फिल्म भी अच्छी है, मैं ये भी कर लूँगी. मैं साल में पांच-पांच फिल्में कर लेती हूँ, मैं अपना अल्बम भी कर रही हूँ, मैं 11 इंडॉस्मिंग्स भी कर रही हूँ, मुझे सब कुछ करना है. So, I'm very greedy. सही कहां, प्रियांका आपने आपको सब कुछ चाहिए, लेकिन आपकी यही डिजायर बन गई है अनुरागबासू की फिल्म बर्फी के लिए प्रॉब्लम। खबर है कि प्रियांका फिल्म बर्फी के लिए नहीं दे रही है डेट्स, और इस चक्कर में फिल्म एक बार रुख गई है। दरसल प्रियांका अपने म्यूजिक अल्बम में इस कदर बिजी हो गई है कि बर्फी की शूटिंग के लिए टाइम नहीं निकाल पा रही है। प्रियांका इस वक्त यूएस में अपने अल्बम के रिकॉर्डिंग में बिजी हैं जो जल्दी रिलीज भी होने वाला है। अनुरागबासु ने प्रियांका को बहुत समझाने की कोशिश की कि वो पहले बर्फी की शूटिंग पूरी कर ले। लेकिन प्रियांका ने साफ कह दिया है कि अब वो नेक्स जैनुरी में ही फ्री हो पाएंगी। प्रियांका के इस बिजी स्केजूल के चलते फिल्म में उनके को स्टार रंबीर कपूर और आईलीना डिक्रूस भी परिशान है। खबर है कि प्रियांका के बिजी होने के बाद आईलीना भी अपने पैरंस के पास वापस चली गई है चुट्टिया मनाने। और अन्बीर कपूर अपना पूरा टाइम लगा रहे है रॉक स्टार के प्रमोशन पर। प्रियांका को लास्ट वीकन पर बर्फी की शूटिंग के लिए वापस आना था। लेकिन अब अनुराग बासू और पोरी यूनिट बेट कर रही है प्रियांका की नई डेट्स का। हम आपको बता दें कि पहले भी प्रियांका ने बर्फी को डेट्स देने में काफी टाइम लिया था। क्योंकि उस वाद वो डॉन 2 और अगली पत की शूटिंग में बिजी थी।